नमस्कार स्वागत है आपना किटू बावर्ची यूटीब चैनल में और आज हम बनाएंगे देशी स्टाइल में गार्लिक वाला चिकन जिसके लिए मैंने स्कीन वाला चिकन लिया है साड़े सास्सो ग्राम सबसे पहले कड़ाई में मैं तेल गरम कर देता हूं थोड़ा सा त इन प्याज को मैं 5-7 मिनट के लिए पका रहा हूं जब यह लाइट गोल्डन ब्राउन होना सुरू हो जाएंगे उस टाइम में इसमें हम कुछ और लहसुन की कलिया आड़ करेंगे इसको लगातार चलाते हुए मैं मध्यमाच पे इसको पांच मिनट की आस-पास मैं इसमें मिलाऊंगा यह थोड़े से छीले हुए लहसुन की कलियां 15-20 इनको आराम से तीन से चार मिनट के लिए भूना है प्याच के साथ उसके बाद इसमें हम डाल देंगे अपना चिकन मैंने इसकीन वाला चिकन यूज किया है अगर आपको इसकीन का चिकन नहीं पसंद है तो आप बिना इसकीन के भी इसको बना सकते हैं इसका स्वादी बहुत अच्छा है गार्लिक गार्लिक फ्लेवर एकदम सामधार इसको थोड़ा मिक्स करते हैं और प्याच के सांथ इस इसको हम भूनेंगे थोड़ी देर के लिए पांग से 7 मिनट मेडियम फ्लेम पे इसको लगातर चलाते हुआ मैंने भूम लिया दूसा तीन मिनट अब इसमें हम लगाएंगे डखकन और चार से पांच मिनट के लिए इसको पकने देंगे चार से पांच मिनट पे यह जञत तूब आने लगी है। यह थोड़े से मसाले का पाउडर नाल मेर जल् دी धनिया और जीन जीरे का पार इसमें मिक्स करते हैं विदू वह कि अधर पांच मृनट के लिए और अधकन लगाके इसको पकाएंगी हैं उदபन साथ मिनट हमने फिर पकाया थी चिकन को अभी सब्सप्सक्र Edu यह देखो चीकन कितना अच्छा पक के तैयार हो रहा है इसके खुजबू हमेजिन है लाजवाब खुजबू है इसको एक वार जरूर बनाए और इतने सब की एक राया पे पानी फेरने के लिए हमने डाल दिया है इसमें एक पानी इसको मिक्स कर देते हैं थोड़ा ग्रेवी मसाले एक चमच के करीव इसको अच्छे से मिक्स करते हैं चार से पांच मिलट इसको और ऐसी पकने देंगे यह चुछकन हमारा लगए अगर बनके तयार हो चुछपा है धनिया इस पे फेक के मार देती है थोड़ा सा और यह हमारा चिकन बनके तयार है इसको रूटी चाव किसी के साथ खाऊ सबके साथ इसका टेश्ट बहुत ही अच्छा लगता है एक बार जरूर बना और अपने अनबाव कि टू टिप कि टू बावर्ची के साथ जरूर से एर करें कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताएं आपको रेश्पी कैसी लेगी बाइए